Hi everyone, welcome back to my channel Taramadhu Diaries vlog. तो फ्रेंड्स, आजकल ना ज़माना सभी जानते हैं बदल रहा है। जो पहले केक के डिज़ाइंस होते थे वो अब बहुत ज़्यादा चेंज हो गए हैं, बहुत ज़्यादा उनमें इन्वेंशंस, वेरिएशंस आ गए हैं और समय-समय पर मार्केट में चीज़ें भी ऐसी आती रहती हैं जिनको use करके हम भी उस तरीके के जो ट्रेंडिंग डिज़ाइंस होते हैं उनको बना पाते हैं। तो यहाँ पर ना आज मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगी। जैसे मैंने यहाँ पर एक केक बनाया सिंपल वाइट कलर की क्रीम से और मुझे उसके ऊपर करनी थी कुछ ड्रिपिंग की इफ़ेक्ट। तो देखिए, जब भी ड्रिपिंग इफ़ेक्ट आता है हम जनरली चॉकलेट use कर लेते हैं गनाश बनाकर, या फिर वाइट चॉकलेट में कलर डाल करके, क्रीम डाल करके उसका गनाश बना लेते हैं, उसमें कलर डाल के अलग-अलग वैरायटी के गनाश बनाते हैं। But white vanilla cold glaze एक ऐसा मिक्सचर आता है जिसे आप आराम से use कर सकते हैं। तो मैंने येलो वाले केक में वही use किया था, लेकिन Neutral gel जो सभी जानते हैं उसके अंदर आप हल्का पानी, हल्का कलर और हल्का फ्लेवर अगर डाल दें तो उससे भी एक अलग तरीके की, अ, ड्रिपिंग इफ़ेक्ट और अलग सा इफ़ेक्ट आता है। तो इसमें आप एमल्शन डालेंगे तो बहुत अच्छे टेस्ट आएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर केक को पूरा कवर करना है एकदम शाइनी ग्लॉजी में तो आप Neutral gel use करें, और अगर आपको अलग सा वाइटनेस होता है ना, जैसे दूध, दूध के अंदर हम कलर डालेंगे तो एक अलग चीज़ बनेगी, और वहीं पर चाशनी में अगर हम कलर डालेंगे तो एक अलग चीज़ बनेगी। तो Neutral gel आप मान के चलिए चाशनी में कलर मिलाने वाली चीज़ होगी और वनीला कोल्ड ग्लेज होगी जो दूध के अंदर मिलाने वाली चीज़ होती है। तो यहाँ पर बस बहुत सारे लोग ना कन्फ्यूज़न में रहते हैं कि मैम ये दोनों अलग हैं या एक हैं। तो आज होपफुली आपको आंसर मिल गया होगा। और एक डाउट और रहता है कि मैम क्या Neutral gel cake gel एक ही चीज़ है? तो भाई केक जेल डलता है केक बनाने के बैटर में, उसके स्पॉन्ज को इम्प्रूव करने के लिए, और Neutral gel होता है एक, अ, मीठा चाशनी जैसा लिक-, अ, मिक्सचर जिसमें हम कलर फ्लेवर डाल के अपने केक के ऊपर कोटिंग करते हैं। तो basically cake gel is for improving the cake texture and neutral gel is for the cake decoration. तो होपफुली आज सबको ये जो आंसर है वो मिल गया होगा। और बस इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं अपनी लाइव क्लासेस में, अपनी ऑनलाइन क्लासेस में ये सारी चीज़ें डिटेल में सिखाती रहती हूँ। पर ये वाला डाउट ना कई लोगों के मन में था, तो सोचा चलो ब्लॉग पर भी इस तरीके से आपको सिखा दूँ, बता दूँ। और मेरी लाइफ में फ्रेंड्स बस काम ही काम लिखा है। बहुत से लोग बोलते हैं कि आप दिन में भी क्लास लेती हो, रात में भी लेती हो, ऑनलाइन क्लास भी लेती हो, बच्चों को भी देखती हो, सारे काम करती हो, तो ये मैनेज कैसे करते हो? तो उन सबको ना बस एक ही बात बोलना चाहूँगी, जब आपने कोई चीज़ मन में ठानी है ना तो उसको करने के लिए ना भगवान कहीं ना कहीं से आपको शक्ति दे ही देते हैं। अब जैसे हर एक माँ को एक भगवान शक्ति दे के रखता है कि उसके अंदर पता नहीं कहाँ से पावर आती है कि वो अपने घर, अपने बच्चों सभी को आराम से देखती है। और ऐसी ही एक शक्ति ना भगवान ने हम होम बेकर्स को भी दी हुई है फ्रेंड्स, जिससे हम घर के काम हो, केक के काम हो, बड़ी लगन, बड़ी मेहनत और बड़ी शिद्दत से करते हैं और पूरी जी जान लगा देते हैं अपने एक केक के डिज़ाइन को बनाने के लिए, उसको एग्जैक्ट जैसा मन में सोचा है ना बनाने के लिए। तो कुछ ऐसे ही फ्रेंड्स मैं बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स, अलग-अलग डिज़ाइंस अपनी लाइव क्लासेस में बनाती रहती हूँ और काम यहीं ख़त्म नहीं होता फ्रेंड्स। इसके बाद अपने घर को देखना, अपने बच्चों को देखना, क्लास के बाद जो गंद फैलता है उसको क्लीन करना, इन सब में अकेले ही लगना पड़ता है। और कभी-कभी ना ऐसी चीज़ें मार्केट में आती हैं जो ये काफ़ी काम हमारा हेल्प कर देती हैं। अब जैसे ये Agaro का electric spin mop जो है ना, ये इतना बढ़िया है फ्रेंड्स, मैं जनरली आपको दिखाती हूँ। तो टेबल के नीचे हो, सोफे के नीचे हो, फटाफट से लगा देता है और उसमें ना एलईडी लाइट भी है, तो कहीं अंधेरा है ना तो भी कोई दिक्कत नहीं आती, फटाफट से मेरी सफाई हो जाती है, या रूम की भी, ड्राइंग रूम की भी, और जो लाइव क्लास के बाद नीचे कचरा फैलता है ना उसकी भी। तो भाई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करो, इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें मार्केट में आ गई हैं तो आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं और अपने काम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल ये आपके साबित होंगे। तो इसको खरीदने का Online purchase लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप चाहो तो मंगा लेना। फ्रेंड्स सच में बहुत हेल्पफुल है, मैं झटपट काम कर लेती हूँ, मुझे पानी लेके भी ना साथ साथ चलना नहीं होता। इसके अंदर स्प्रे वाली कुछ सेटिंग है तो आप पानी इसमें भर दीजिए और बस स्प्रे करते रहिए और आपको वो पुराने स्टाइल की बाल्टी बाल्टी लेके भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मेरा तो काम भैया बहुत आसान हो जाता है, आप देख ही सकते हो। तो ज़रूर परचेज़ कीजिएगा और अपने काम को आसान बनाइएगा। और इस तरीके से फ्रेंड्स अपने काम को करने के बाद मैं फिर से तैयार हो जाती हूँ, कमर कस लेती हूँ अपनी लाइव क्लासेस के लिए। तो मॉर्निंग के रूटीन को मैं जल्दी ही आपको पूरा दिखाने वाली हूँ, आप लोग बहुत रिक्वेस्ट करते हो। और यहाँ पर देखिए, अब मान लो मुझे रेड कलर का केक पूरा जेल से कवर करना है, तो यहाँ पर एक ट्रिक बताती हूँ, कभी भी ना वाइट केक को आप रेड या येलो कलर में कवर मत कीजिए। आप क्रीम के केक पर ना थोड़ा सा कलर, चाहे लिक्विड ही क्यों ना हो, वो लगा के केक को ना एक तरीके से उसी कलर का बना लीजिए, ताकि ना Neutral जब जब गिरे तो उसकी शेड जो है ना वो बढ़िया सी हाईलाइट होकर आए। तो आज जो मैंने जानकारी दी है फ्रेंड्स, उसको फॉलो करना। कभी भी Neutral gel के केक पर डायरेक्ट जेल ना डाल के उसको कलरफुल कर लेना। Neutral gel, white vanilla, cold glaze दोनों चीज़ें अलग होती हैं, बट ड्रिपिंग में केक को कवर करने में हेल्प करती हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, केक जेल खाने के केक के बैटर में यूज़ होता है और Neutral gel केक की decoration में। तो I hope ऐसे डाउट्स को मैं जल्द से जल्द आपके और भी दूर करूंगी। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि किस किस चीज़ों में आपको डाउट है, कहाँ कहाँ किस किस चीज़ में आपको समझने में प्रॉब्लम आती है। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी आपको यहाँ पर व्लॉग्स के फॉर्म में समझाने की। तो ये मेरा केक था सिंपल सा जेल वाला, जिसमें मैंने ना एक इल्यूजन इफ़ेक्ट क्रिएट किया था। तो white vanilla cold glaze, chocolate और इनके ना मैंने पाइपिंग बैग से पतले पतले रिंग्स बनाए, मतलब सर्कल बनाए और बस सर्कल बनाते गई बनाते गई और उसके बाद टूथपिक से इनको मैंने कट करके बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनाया, अभी दिखाऊंगी। और आजकल फ्रेंड्स तीन चार दिन के लिए मैं दोपहर में नहीं आ रही हूँ अपने तारा मधु की रसोई चैनल पर, क्योंकि मेरा कोर्स जो आ रहा है मास्टर कोर्स, उसकी मुझे थोड़ी सी तैयारी करनी है, तो मैं उसी में लगी हुई हूँ। लेकिन रात को साढ़े नौ बजे मैं डेली तारा मधु की रसोई पर लाइव क्लासेस लेती हूँ, बेकिंग की, कुकिंग की, तो आप उसमें जुड़िए, क्योंकि दिन भर में तो बहुत सी लेडीज़ भी बिज़ी नहीं होती हैं, रात को सारी लेडीज़ फ्री हो जाती हैं बच्चों के काम से, घर के काम से, किचन के काम से। तो ज़रूर से ज़रूर जुड़िएगा, सीखिएगा और सीख करके आगे बढ़िएगा। और हाँ फ्रेंड्स, मेरे ना गले में बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है कंटिन्यूस लाइव क्लास करने से, तो अगर आपको कोई भी रेमेडी ऐसी पता हो तो मुझे ज़रूर बताना। मुझे बहुत से लोग बताते हैं अदरक शहद खाइए, काली मिर्ची खाइए और डिस्प्रिन की गार्गल कीजिए, बहुत से आयुर्वेदिक दवाई भी बताते हैं। बट मेरी प्रॉब्लम क्या है कि मेरी वॉइस को कंप्लीट रेस्ट चाहिए। अब कंप्लीट रेस्ट मैं नहीं कर सकती, क्योंकि आप सभी जानते हैं मैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर हूँ जहाँ पर मुझे अपनी आवाज़ की बहुत ज़रूरत पड़ती है। भले ही मैं लाइव ना करूँ, मुझे वीडियोज़ में वॉइस ओवर करना है, मुझे अपनी लाइव क्लासेस में बोलना है, और बिना बोले ना फ्रेंड्स कोई काम नहीं चलता, क्योंकि जिस भी वीडियो में मैं वॉइस नहीं डाल के म्यूज़िक डालती हूँ ना, उसमें एक ही कमेंट आता है कि मैम प्लीज़ बोल के समझाइए। तो कोई ऐसी रेमेडी अगर हो जिसमें मैं बोलती भी रहूँ और मेरी आवाज़ पर कोई हानि भी ना हो, तो वो मुझे please please it's a request बताइएगा। मैंने एक बार अपने डॉक्टर को दिखाया था तो उन्होंने मुझे बोला था आपको रिंकीज एडिमा एक प्रॉब्लम है जिसमें गले में कुछ नॉड्यूल्स हो जाते हैं, जिसके लिए कंप्लीट मौन रेस्ट करना पड़ेगा, बट वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तो कोई ऐसी रेमेडी बताओ जो मैं अपने काम के साथ साथ कर सकूँ, तो हाथ जोड़ के विनती है मुझे ज़रूर बताना। और देखिए काम तो मैं करती रहूँगी फ्रेंड्स, फिर चाहे आवाज़ ऐसी आए या वैसी आए, आप लोग हो ना संभालने के लिए। और कुछ लोग तो मुझे अभी भी बोलते हैं मैम आपकी आवाज़ ना रानी मुखर्जी जैसी दिखती सुनती है, तो भाई ये तो मेरी बैठी हुई आवाज़ है, ऐसी नहीं थी, मैं बहुत अच्छे अच्छे गाने भी गा लेती थी, बट अभी लाइव क्लास पाँच महीने से जो चल रही है ना, उसमें कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है। खैर अगर ये नहीं किया तो कहीं पीछे छूट जाऊंगी, क्योंकि मेहनत किए बगैर बैठ के खाना मैंने सीखा नहीं है। और जिस दिन मैं आप लोगों से ना मिलूँ लाइव में या रिकॉर्डेड वीडियो में ही, तो मेरा दिन नहीं जाता है। तो घुट घुट के मरने से अच्छा है कि थोड़ी आवाज़ ख़राब हो जाए, वो बाद में सही हो ही जाएगी। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कोई रेमेडी बता दो जो साथ के साथ वो ठीक भी होती रहे और मैं आपको रोज़ाना नया नया कुछ सिखाती रहूँ। तो क्या है, लाइफ है, चलता रहेगा, कभी भी एक जैसी सिचुएशन नहीं होती है। तो इसी बात को सोच करके मैं काम करती रहूँगी। काम करते समय अगर ये सारी चीज़ें छोटी मोटी प्रॉब्लम देंगी तो बस उनको आगे हटाते जाओ, नज़रअंदाज करो और आगे बढ़ो। हाँ, सेहत के प्रति बहुत ही सजग रहो। तो हेल्थ प्रॉब्लम अगर कहीं आती है तो मैं रेस्ट लेती हूँ एक दो दिन का, जैसे अभी मैं ले रही हूँ, चाहूँ तो मैं दोपहर में भी लाइव आ जाऊँ, रात में भी आ जाऊँ, पर शरीर है, बोलते हैं ना जान है तो जहान है, बस उसी को सोच करके थोड़ा सा दोपहर के समय में रेस्ट लिया है और रात में आ रही हूँ एक से डेढ़ घंटे के लिए, ताकि जो कंटिन्यू किया है उसको ठीक से निभा सकूँ। तो इस सब में आप सबके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है, सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। और मेरे व्लॉग्स आपको कैसे लगते हैं वो भी मुझे बताइएगा, पसंद आते हैं तो लाइक शेयर किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना, साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.